नमस्कार।
नमस्ते सर।
नमस्ते सर।
नमस्ते मनोरमा जी, नमस्ते जी।
नमस्कार सर।
मेरी आवाज ठीक से आ रही है?
हाँ जी सर, आ रही है।
जी सर।
आपको स्क्रीन दिखाई दे रही है?
जी सर।
अच्छा ठीक है।
जी सर।
तो आज हम लोग गोचर पढ़ेंगे। पिछली बार हम लोगों ने डिस्कस किया था, तो गोचर पे आज हम लोग चलेंगे। गोचर का बारे में मैं आपको थोड़ा समझा देता हूँ। गोचर फल, हाँ, गोचर फल क्या होता है, ये एक बड़ी इंपॉर्टेंट चीज है। हालांकि मैं आपको थोड़ा सा ये बताऊं कि कुंडली देखने में जो प्रैक्टिस आपको चाहिए होती है ना, 85% फल तो आपको मालूम चल जाते हैं लगन कुंडली देख के, और 15% फलों का मालूम चलता है आपको गोचर देख के। गोचर सब कुछ नहीं है, मतलब आप ये मत समझिए कि गोचर में आप इतने उलझ जाएं कि आप कुंडली देखना ही भूल जाएं। आपको लगन कुंडली ही देखनी है, दशा कौन सी चल रही है वो देखनी है, और उसी कुंडली से देख के आपको जिक्र करना है सारा। गोचर तो केवल इतना बताता है कि जो दशा चल रही है, दशा ने जो कहा है, प्रॉमिस किया है आपको कि ये दशा के अंदर विवाह का योग है, तो गोचर ये बताता है कि वो विवाह का योग कब होने वाला है, बस इतना अंतर होता है खाली। लेकिन आपसे कोई पूछे कि विवाह का योग कब है, तो वो तो आप एक दो महीने के डिफरेंस पे वैसे ही बता सकते हो बिना गोचर के। बट गोचर थोड़ा सा 15% गोचर की भी इंपॉर्टेंस होती है। तो आप ये मान के चलिए कि 85% लगन कुंडली और 15% गोचर कुंडली की इंपॉर्टेंस होती है। अब गोचर होता क्या है, देखिए गोचर, गोचर में मैं आपको एक चीज दिखा देता हूँ, एक कुंडली दिखा देता हूँ बना के यहाँ पर, उससे आपको आइडिया हो जाएगा। ये देखिए एक कुंडली है, ये कुंडली मकर लगन की है, 10 नंबर इसका लगन है, और ये कुंडली उस वक्त की है जब इस जातक का जन्म हुआ। जब इस जातक का जन्म हुआ उस वक्त की ये कुंडली है। और अगर हम देखें भाई उस वक्त तो जन्म के टाइम में तो ये कुंडली थी, आज के समय क्या है, आज के समय ये है, टुडे आरंभ लग्न, यानी आज के समय जो कुंडली है, अगर आज किसी की मकर लगन की कुंडली बनाई जाए, क्योंकि ये मकर लगन का बच्चा है, अगर मकर लगन की कुंडली ही किसी की बनाई जाए तो आज की डेट में ग्रह यहां यहां बैठे होंगे। शनि 11 नंबर में, उस वक्त भी शनि 11 नंबर में था। देखिए 1964 में भी शनि 11 नंबर राशि में था, वो पूरा चक्कर लगा के वापस अब 11 में आ चुका है दोबारा से।
सूर्य एक नंबर राशि में है, यहाँ सूर्य ग्यारह नंबर राशि में है। राहु बारह नंबर राशि में है, यहाँ राहु तीन नंबर राशि में है। कहने का मतलब यह है कि ये आपकी कुंडली है लगन कुंडली और ये कुंडली आपकी है गोचर कुंडली के आज की डेट में आपके ग्रह कहाँ कहाँ, ये गोचर कुंडली कहलाती है। इतना फर्क होता है। और इसमें एक चीज मैं आपको और थोड़ा सा बता दूं कि गोचर का मतलब होता है, गो मीन्स होता है ग्रह और चर मीन्स होता है चलना, ग्रहों का चलना। यानी आपके जन्म के समय आपकी कुंडली क्या थी और आपकी आज के समय अगर उसी लगन की कुंडली बनाई जाए तो क्या कुंडली बनेगी आज के समय और आज के टाइम पर, आज के दिन, आज के टाइम पर जो भी कुंडली बनेगी वो आपकी गोचर कुंडली कहलाएगी। अब इसमें क्या होता है गोचर कुंडली में कि गोचर को हमें देखने का नजरिया होता है। नजरिया क्या होता है ये मैं आपको थोड़ा सा समझा देता हूं। गोचर फल जन्म कुंडली में गोचर को तो हम बहुत जगह से देखते हैं, लेकिन सबसे ज्यादा फल हमें मिलता है चंद्र राशि से गोचर देखने का। यानी बचपन के समय आपका चंद्रमा किस राशि में था वो आप नोट कर लीजिए और आज की डेट में कुंडली में देखिए कि कौन-कौन सा ग्रह कहां चल रहा है। जैसे इसी कुंडली के अंदर मैं आपको दोबारा शेयर कर देता हूं। जन्म के समय चंद्रमा कहाँ है?
सर दूसरे भाव में ग्यारह
ग्यारह नंबर राशि में।
कुंभ राशि, ठीक है, कुंभ राशि में है।
जी।
तो ये जो हमारा जन्म के समय चंद्रमा है हमारा कहाँ था? कुंभ राशि में था, यानी इस ग्यारह नंबर राशि में था जन्म के समय चंद्रमा। अच्छा, अब सूर्य कहाँ पर है? सूर्य भी ग्यारह में है, तो हम कहेंगे कि जन्मकालीन चंद्रमा से सूर्य पहले नंबर पे ही है, क्योंकि चंद्रमा हमारा ग्यारह नंबर में था, सूर्य भी ग्यारह नंबर में है।
सूर्य भी ग्यारह जी।
आज गोचर का सूर्य, तो हम कहेंगे कि जन्मकालीन चंद्रमा से हमारा जो है सूर्य दूसरे नंबर पे है, पहले नंबर पे है, क्योंकि जहां चंद्र है वहीं सूर्य है। चंद्रमा हमारा ग्यारह नंबर में था, राहु कहाँ पे है हमारा? बारह नंबर में है, तो यहां से राहु एक और दो, यानी दूसरे स्थान पर राहु है। जन्मकालीन चंद्रमा से गोचर का राहु दूसरे स्थान पर चल रहा है। गुरु कहाँ पे है? एक नंबर राशि में, यानी एक नंबर राशि में देखें तो चंद्रमा हमारा यहाँ पर है ग्यारह नंबर राशि में और गुरु यहाँ पर एक नंबर राशि में है। तो इसका मतलब ये हुआ कि चंद्रमा से पहला, दूसरा, तीसरा गोचर चल रहा है इसका, गुरु का।
चंद्रमा कहाँ पर है? चंद्रमा चार, इसी भी एक नंबर राशि में है चंद्रमा भी यहाँ पर। तो हमारा चंद्रमा कहाँ था जन्म के समय? जन्म के समय चंद्रमा ग्यारह नंबर राशि में था। तो एक नंबर तक काउंट कीजिए, एक दो तीन, यहाँ पर, यहाँ पर है चंद्रमा गोचर के समय।
तीन
इसका मतलब जन्म के समय से गोचर का चंद्रमा तीसरे भाव में चल रहा है। ये समझ आ रहा है आपको
जी।
ठीक है।
अरुण जी?
चंद्रमा
आ रहा है सर।
हाँ,
चंद्रमा के रेफरेंस में लेना है सभी को।
अच्छा गुंजन समझ में आ रहा है?
ठीक है।
ठीक है। मनोरमा जी?
हाँ जी सर, अभी आ रहा है।
हाँ, कहने का मतलब आपको यह है कि आपको गोचर के तो ग्रह पकड़ने हैं और जन्मकालीन चंद्रमा पकड़ना है, और आपको यह देखना है कि आपके जन्म के चंद्रमा से आज की डेट में जो ग्रह बैठे हैं वो कहाँ कहाँ बैठे हैं।
हम्म,
जन्मकालीन चंद्रमा से दूसरे स्थान में बैठे हैं, तीसरे स्थान में बैठे हैं, चौथे में हैं, पांचवें में हैं, छठे में या बारहवें में, कैसे बैठे हैं, बस इतना आपको चेक करना है। चंद्र से गोचर जो है वो सबसे अच्छा माना गया है, क्योंकि चंद्र का गोचर जो होता है वो ये होता है कि चंद्र मन का कारक होता है इंसान के, कहते हैं चंद्रमा मनसो जात, तो मन का कारक होता है। और मन का कारक होने की वजह से अगर गोचर आपका अच्छा है तो आपको खुशी होगी, आपका मन प्रसन्न होगा। अगर गोचर आपका अच्छा नहीं है तो आपको खुशी नहीं होगी। गोचर अच्छा होगा या गोचर बुरा हो, ये कैसे हो? जैसे हम देखना चाहते हैं कि सूर्य का गोचर हमारा कैसा रहेगा। आज की डेट में जो हमारा सूर्य चल रहा है, कहाँ चल रहा है? ग्यारह नंबर आज की डेट में कुंभ राशि में।
ग्यारह नंबर कुंभ राशि।
तो जन्मकालीन चंद्रमा से कहाँ चला ये, कहाँ पहुंचा?
प्रथम भाव पहले नंबर पे।
हम्म, बोलिए बोलिए।
सर पहले पहले नंबर पे ये भाव बोलेंगे हम या नंबर बोल?
हाँ, भाव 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 भाव
दूसरे भाव में।
नहीं, दूसरे में, दूसरे में नहीं, जन्मकालीन चंद्रमा से बोल रहा
भाव में चंद्रमा।
तीसरे तीसरे।
हूँ। जन्मकालीन चंद्रमा से सूर्य ग्यारह नंबर राशि में है, तो जन्मकालीन चंद्रमा आपका यहाँ है, सूर्य यहाँ ग्यारह नंबर राशि में है, तो उसी भाव में चल रहा है ना, पहले भाव में ही।
हम्म, अच्छा।
जन्मकालीन चंद्रमा से आप यहाँ से गोचर मत लगाओ, आप यहाँ से लगाओ जहां चंद्रमा आपका बैठा है, आप उसको लगन बना लो।
ओके ओके ओके, भाव वहां से काउंट करना। हम्म,
चलो मैं यहाँ चंद्रमा का लगन बना, इसको बना लेता हूँ लगन, इस भाव पे घुमा दिया मैंने।
हाँ,
अब देखो सूर्य ग्यारह नंबर राशि में है गोचर में, यानी जहां चंद्रमा है वहीं सूर्य है आपका, तो चंद्रमा से सूर्य का गोचर पहला है।
जी जी। हम्म।
गुरु, गुरु एक नंबर राशि में है, तो गुरु यहाँ एक नंबर राशि में है, तो चंद्रमा से गुरु का गोचर तीसरा है।
हाँ,
यहाँ बाई चांस यहाँ भी तीसरा ही है, लेकिन यहाँ पे गुरु का गोचर तीसरा है, क्योंकि गुरु एक नंबर राशि में है गोचर में और चंद्रमा हमारा ग्यारह नंबर राशि में था। तो ये इस तरीके से आपको समझ में आया होगा, और अगर नहीं समझ में आया हो तो पूछ लीजिए, फिर ये दिक्कत हो जाएगी। आपको सिर्फ ये देखना है कि आपका जन्म का चंद्रमा कहाँ बैठा है और आज की डेट में जो ग्रह आपके हैं वो कहाँ कहाँ पे है।
उन ग्रहों का प्लेसमेंट आपको बताएगा कि गोचर आपका अच्छा है या गोचर आपका बुरा है। अच्छा गोचर है आपको अच्छे फल मिलेंगे, बुरा गोचर है आपको बुरे फल तो नहीं, कि गोचर का इफेक्ट इतना नहीं होता, लेकिन आपके मन को शांति नहीं मिलेगी। फल तो आपको मिलेगा, अगर दशा ने कहा है विवाह होना है तो विवाह तो होगा, लेकिन अगर गोचर अच्छा नहीं है तो विवाह में मतलब वो शांति नहीं होगी, वो जिसे कहना चाहिए ना, वो आनंद नहीं आएगा विवाह के अंदर। और गोचर भी अच्छा है तो विवाह में आपको आनंद आएगा। तो जो रिजल्ट मिलते हैं, जो भी कुछ मिलता है, वो आपका लगन कुंडली से ही मिलता है। गोचर कुंडली से केवल आपको ये देखना है कि आपके मन को प्रसन्नता होगी या नहीं प्रसन्नता होगी। जो रिजल्ट आपको मिल रहे हैं वो रिजल्ट आपको अच्छी तरह मिलेंगे या ऐसी मिलेंगे। देखिए अब जैसे मैं बताता हूँ आपको, गोचर एक तरीके से समझ लीजिए कोरियर बॉय है। अब आप बहुत सी कंपनी है, कोरियर कंपनी है, आप अपना पार्सल भेजते हैं, अपने बेटे को भेजना है या अपनी बेटी को भेजना है या अपने किसी रिलेटिव को पार्सल भेजना है, तो आप बहुत सारे कोरियर्स का इस्तेमाल करते हैं। ब्लू डार्ट कोरियर भी है, फेडेक्स भी है और लोकल कोरियर भी है। तो अब ब्लू डार्ट से उसके चार्जेस ज्यादा हैं गोचर के, सॉरी भेजने के। वो क्यों है? क्योंकि उसका आप उस पर हंड्रेड परसेंट बिलीव करते हो कि हमने इसको कोरियर दिया है तो ये पहुंचाएगा और सही से पहुंचाएगा।
सर्विस अच्छी है।
कोई कुछ बोल रहा था?
मैंने कहा सर्विस अच्छी है ये कहेंगे।
सर्विस अच्छी है, मतलब वो ओटीपी लेंगे, आपसे पूछेंगे बकायदा, ठीक पैक फटाफटा सा नहीं होगा, इस तरीके से वो लोग पहुंचाते हैं।
टाइमली पहुंचा देंगे। हम्म।
तो ये असर मिलता है उसका, अच्छा उस, उसका।
हम्म।
तो इसी प्रकार से गोचर का होता है। अगर गोचर अच्छा है तो आपको रिजल्ट थोड़ा सर्विस अच्छी मिलेगी दशा में, आनंद आएगा। और गोचर अच्छा नहीं है तो आपको उतना आनंद नहीं आ पाएगा। तो ये फर्क पड़ जाता है। तो गोचर जो है एक तरीके से कोरियर बॉय है। तो आपको जन्मकालीन चंद्रमा से गोचर देखना है कि जन्मकालीन चंद्रमा आपका कहाँ है और वहां से ग्रह किन किन राशियों में चल रहे हैं।
हम्म।
अच्छा, कोई आपसे पूछे कि भाई आपके लगन से ग्रह का गोचर देखना है मुझे आज की डेट में, ये तो मैंने अभी आपको चंद्रमा से बताया, तो आप मुझे बता सकते हो कि आपके लगन से आज की डेट में सूर्य का गोचर कौन से भाव में है?
चौथे। नहीं नहीं नहीं, दूसरे, दूसरे में।
आपके लगन से दूसरे में। वेरी नाइस, क्योंकि आपका लगन ये है और सूर्य यहाँ पे चल रहा है अभी गोचर में।
हाँ जी।
तो दो तरह के गोचर हो गए, एक लगन से गोचर हुआ, एक चंद्र से गोचर हुआ।
हम्म।
लगन से गोचर के दो तीन फार्मूले हैं, वो मैं आपको बताऊंगा अभी पढ़ाते हुए, लेकिन मेन इंपॉर्टेंस चंद्र से गोचर की है कि आनंद प्राप्त होगा या नहीं प्राप्त होगा, वो चंद्र से गोचर का देखना होता है। चलिए, इसमें कहा गया है कि चंद्रमा मन है, इसी कारण चंद्र लगन को गोचर फलादेश में प्रधान माना गया है। तो चंद्र लगन को ही आप गोचर अगर कभी देखें तो चंद्र लगन को मेन कर, मेन मान के देखें। अच्छा, अब एक पॉइंट ऊपर दिया हुआ है, ये पॉइंट भी मैं आपको चलो पढ़ाता चलता हूं इससे पहले कि गोचर हम लोग शुरू करें। ऑल्दो ये पॉइंट यहां पर आ गया, बट गोचर में भी आने का इसका भी कोई रीजन है, इस पॉइंट का भी। मैंने आपको बताया था कि अगर आपको अपनी कुंडली से अपने पिता की कुंडली देखनी हो तो कैसे देखेंगे?
नवम भाव।
नवम भाव को लगन बना दें, या दूसरा तरीका,
सूर्य
या बताया था मैंने कि सूर्य को लगन बना लें जहां सूर्य है जिस राशि में, क्योंकि सूर्य पिता का
सूर्य को सूर्य को।
सूर्य जहाँ बैठा है उस हम्म हम्म हम्म,
कारक है, ये बताया था। और तीसरा तरीका यह है कि सूर्य जहां बैठा है आपकी जन्म कुंडली में, उससे नवी राशि से लगन बना लें और वहां से पिता का विचार करें। तीन तरीके हैं
ओके।
कुंडली देखने के, आपको घबराना नहीं है, जौन सा तरीका इस्तेमाल करना चाहो आप कर लो। चाहे तो आप लग, जहां नवा भाव है उसी को लगन बना लो, जहां सूर्य बैठा है उसी को लगन बना लो, या सूर्य से नवम को लगन बना लो, तो वो आपको आप बना सकते हैं जो भी आपको चाहे।
सूर्य
माता की कुंडली देखनी है मान लिया, तो चाहे तो आप चौथे भाव को लगन बना लो, चाहे चंद्रमा को लगन बना लो, चाहे चंद्रमा से चौथी राशि को लगन बना लो।
हम्म। सर ये सूर्य से या चंद्रमा से चौथी राशि तो उसको काउंट करेंगे हम चंद्रमा जहाँ बैठे हैं वो वो वन काउंट होगी है ना?
हाँ हाँ बिल्कुल काउंट होना है वो, बिल्कुल काउंट होना है वन, ठीक है ना, वो काउंट होना है।
ठीक है।
तो ये आपको इन्होंने यही बताया है इस पॉइंट के अंदर, क्योंकि अलग-अलग पॉइंट्स में आके ये अलग-अलग पॉइंट्स बता देते हैं।
हम्म,
फल दीपिका का ये पॉइंट है, उसमें लिखा हुआ है
हम्म।
कि सूर्य जन्म कुंडली में जिस राशि में बैठा है उससे नवम राशि से पिता का विचार करना, चंद्र जन्म कुंडली में जिस राशि में बैठा है उससे चतुर्थ राशि से माता का विचार करना, मंगल जिस राशि में बैठा है उससे तीसरी राशि से भाई बहन का विचार करना, भाई का विचार करना। तो ऐसे भी आप देख सकते हैं। चलिए, कोई सा भी तरीका आप लगा लीजिए। अब ये गोचर हमने दिए हुए हैं चंद्र से गोचर, ये गोचर है। जन्मकालीन चंद्रमा से सूर्य गोचर करे अगर कहां कहां, तीसरे भाव में, छठे भाव में, दसवें भाव में या ग्यारहवें भाव में, तो वो अच्छा होता है, शुभ गोचर होता है।
मतलब जैसे कैसे सूर्य अगर तीसरे छठे और दसवें भाव में हो तो?
हाँ, जन्मकालीन चंद्रमा से, जहाँ आपका जन्म के समय कुंडली में चंद्रमा है वहाँ से सूर्य तीसरे भाव में हो, छठे भाव में हो, दसवें भाव में हो या ग्यारहवें भाव में हो, तो वो गोचर आपका अच्छा होता है। उस वक्त जो काम आपका होता है आपको बहुत आनंद मिलता है, खुशी मिलती है, रिजल्ट्स बहुत अच्छे मिलते हैं, अच्छी तरीके से मिलते हैं।
तो ये मतलब ये चीज मैं एक बात पूछना चाह रही थी कि तीन छह दस ग्यारह ये इनमें से कोई भी हो सकता है या चारों में ही होगा?
चंद्रमा। हाँ बोलो बोलो। नहीं, इनमें से कोई भी भाव में हो, चाहे तीसरे में हो, चाहे छठे में हो, दसवें में हो या ग्यारहवें में हो, अगर यहाँ पर है तो वो गोचर अच्छा माना जाएगा। मतलब जन्मकालीन चंद्रमा से सूर्य अगर तीसरे भाव में आता है, छठे भाव में आता है, दसवें भाव में आता है, ग्यारहवें भाव में आता है, तो वो प्रसन्न होता है और वो खुश होता है और वहाँ वो आनंद देता है।
सर काउंट तो उस हिसाब से करेंगे, जैसे सपोज अगर सूर्य हमारा वो अ, चंद्रमा हमारा ग्यारहवें भाव में, वो सॉरी सातवें भाव में है,
हम्म।
तो उसे काउंट के सेवंथ हाउस को वन मान के।
भाई ऐसा ऐसा कीजिए ना, चंद्रमा आपका जिस राशि में है, ठीक है, वो आप चेक कर लीजिए कि चंद्रमा आपका किस राशि में है जन्म के समय, कुंभ राशि में है।
जी या हाँ। जी कुंभ राशि में है। जी।
और आज सूर्य कहाँ चल रहा है वो चेक कर लीजिए, किस राशि में चल रहा है।
जी। अच्छा।
मान लिया सूर्य एक नंबर राशि में चल रहा है, तो ग्यारह बारह एक यानी तीसरे भाव में हो गया, तीसरा गोचर है सूर्य का।
जी। हाँ जी। जी सर।
ठीक है ना।
ठीक है सर।
तो आपको यही देखना है कि जन्म के चंद्रमा से आज की डेट में जो डिफरेंट ग्रह हैं, सूर्य से लेके केतु तक, वो किस किस पार्ट भाव में चल रहे हैं, मतलब उससे कितनी राशि दूर चल रहे हैं, ये समझ लीजिए आप। तो आपको ये मालूम होना चाहिए कि आपका चंद्रमा, अगर आपसे कोई कहे कि भैया लगन से गोचर बताओ, तो लगन जिस राशि में है वो तो आपको मालूम ही होता है कि लगन जिस राशि का है वहाँ से काउंट कर लेंगे आप। लेकिन चंद्रमा से गोचर पढ़ाया जाता है, चंद्रमा से ही मैं आपको पढ़ा रहा हूँ, तो उस गोचर को पढ़ने के लिए आपको ये चीज ध्यान रखनी पड़ेगी। चंद्रमा से चंद्रमा का गोचर पहले, तीसरे, छठे, सातवें, दसवें और ग्यारहवें भाव में अच्छा होता है, यानी तीन तीन छह, छह भावों में गोचर अच्छा होता है चंद्रमा का। बारह भावों में से छह भावों में चंद्रमा जन्म के समय जिस राशि में बैठा है और गोचर के समय यानी आज के समय जिस राशि में है वहाँ से काउंट कीजिए। अगर पहले नंबर पे है गोचर अच्छा, तीसरे पे है तो गोचर अच्छा, छठे पे है, सातवें पे है, दसवें पे है या ग्यारहवें पे है तो गोचर अच्छा। इसके अलावा और कोई नंबर पे आता है तो वो गोचर इतना आनंददायक नहीं होता।
तो ये राशि में अच्छा होगा?
चंद्रमा जिस राशि में है वहां से काउंट कीजिए कि आपका आज की डेट में ग्रह किस राशि में बैठा है,
अच्छा, ठीक।
और फिर वो काउंट कर लीजिए कितने, कितनी दूर बैठा हुआ है, कितने भाव दूर बैठा हुआ है।
जी।
जैसे मैंने आपको बताया कि अगर चंद्रमा आपका ग्यारह नंबर राशि में है
जी।
और सूर्य आज की डेट में दो नंबर राशि में है गोचर में,
जी।
तो ग्यारह से काउंट करिए, ग्यारह बारह एक दो, यानी चौथे भाव में आ गया, चौथा गोचर है,
ये भाव वो अच्छा नहीं है।
वो अच्छा नहीं है,
जी जी। जी सर।
ठीक है ना।
Okay sir.
यानी उस गोचर में जो रिजल्ट आपको मिलेंगे उन रिजल्ट्स के अंदर आप एंजॉय नहीं कर पाओगे,
Okay sir.
ये आपको ध्यान रखना है। इसी प्रकार मंगल का गोचर, ये आपको टेबल याद रखनी पड़ेगी।
जी।
चंद्रमा से जन्म के समय चंद्रमा से मंगल का गोचर जो होता है वो तीसरे, छठे और ग्यारहवां अच्छा होता है,
चाहे ये ग्रह अपनी मित्र राशि के साथ बैठे हों वहां पर।
उससे कोई मतलब नहीं है, मित्र से हो शत्रु से हो कुछ भी, उनका गोचर अच्छा होता है ये वाला,
अच्छा, ठीक है सर। ओके।
ठीक है। अब जन्म के समय चंद्रमा से बुध का गोचर जो है दूसरे, चौथे, छठे, आठवें, दसवें और ग्यारहवें नंबर पर अच्छा होता है। जन्म के समय से गुरु का गोचर जो है वो दूसरे, पांचवें, सातवें, नवें और ग्यारहवें में अच्छा होता है। यानी जन्म का समय चंद्रमा जिस राशि में है उस राशि को काउंट कर देख लीजिए और वहां से गुरु को चेक कीजिए कि आज की डेट में गुरु किस राशि में है, वहां तक काउंट कीजिए तो वो वाला गोचर आ जाए। जन्मकालीन चंद्रमा से शुक्र का गोचर, यानी शुक्र ग्रह एक ऐसा है जो तीन, तीन, छह और तीन, नौ, नौ भावों में अच्छा रिजल्ट देता है। जन्मकालीन चंद्रमा से शुक्र का गोचर पहले, दूसरे, तीसरे, चौथे, पांचवें, सातवें, नवें, ग्यारहवें और बारहवें भाव में अच्छा होता है। जन्मकालीन चंद्रमा से शनि का गोचर, यानी जन्म के समय चंद्रमा जिस राशि में बैठा है और फिर शनि को चेक करेंगे वो किस राशि में बैठा है, तो अगर शनि तीसरी राशि में है, छठे भाव में है या ग्यारहवें भाव में है जन्मकालीन चंद्रमा से, तो ये गोचर अच्छा कहलाएगा। तो आप देख सकते हैं कि शनि का गोचर आपको अच्छा मिलने के चांस बहुत कम होते हैं, क्योंकि तीन जगह ही शनि का गोचर अच्छा होता है, तीसरे, छठे और ग्यारहवें भाव। मंगल का गोचर भी तीन जगह ही अच्छा होता है, तीसरे, छठे, ग्यारहवें भाव।
शनि और मंगल दोनों का तीन जगह है।
<clears throat> तो शनि मंगल जो है वो दोनों का गोचर थोड़ा कम भाव में अच्छा होता है। इसमें कुछ एक्सेप्शंस है, अब वो मैं बताऊंगा क्या एक्सेप्शंस हैं इसके अंदर। आप ऐसा मत सोचिए कि तीसरे भाव में आ गया या चौथे भाव में चला गया तो शनि का गोचर खराब हो गया। उसमें कुछ इन्होंने एक्सेप्शन दिए हुए हैं कि चौथे में आ गया, अगर ये हो गया तो गोचर ठीक हो जाएगा।
अभी आप इतना याद रखिए, आगे वो आएगा फार्मूला जो आपको बताने वाला हूं। राहु और केतु का गोचर जन्मकालीन चंद्रमा से तीसरे, छठे, दसवें और ग्यारहवें भाव में अच्छा होता है। तो सूर्य राहु केतु तीन छह दस ग्यारह, मंगल शनि तीन छह ग्यारह। बुध का याद करना हो तो दो, टू टू या फोर, टू थ्री या सिक्स, टू फोर या एट, टू फाइव या टेन और अलेवन।
हम्म,
ऐसे करके कुछ सिस्टम बना लीजिए और उसको याद कर लीजिए। शुक्र का पहला, दूसरा, तीसरा, चौथा, पांचवा तो पूरा ही है, छह छोड़ दीजिए सात, आठ छोड़ दीजिए नौ, दस छोड़ दीजिए ग्यारह और बारह। ऐसे करके आपको ये चेक करना है। तो ये मुझे लगता है कि आपको समझ में आया होगा। अब हम आगे चलते हैं।
जी सर।
अब देखिए ये एक्सेप्शंस है कि गोचर तो आपका अच्छा था, सब कुछ था, आपने देखा कि भाई सूर्य का गोचर आपके जन्मकालीन चंद्रमा से तीसरा चल रहा है, और सूर्य किस चीज का कारक होता है? सूर्य गवर्नमेंट का कारक भी होता है, सूर्य पिता का कारक भी होता है। तो आप कहेंगे भाई इस दशा में आपके पिता से, आपकी गवर्नमेंट से रिलेशन अच्छे रहेंगे, क्योंकि जन्म के समय का जो चंद्रमा है उससे सूर्य गोचर तीसरा चलता है। गोचर आपको केवल फील करना होता है, आपको केवल देखना होता है। लेकिन एक्सेप्शन क्या है कि सूर्य का गोचर तो अच्छा चल रहा है, लेकिन यदि वो गोचर में सूर्य है आपका अशुभ ग्रहों से ग्रस्त हो, दो या दो से अधिक अशुभ ग्रहों से ग्रस्त हो, तो उसके शुभ फल कम हो जाते हैं। आपने ये देखा कि आज की डेट में जन्मकालीन चंद्रमा से सूर्य का गोचर तीसरा है। आप बोले भाई गोचर तो अच्छा है, लेकिन एक बार ये भी देख लीजिए कि गोचर में जो सूर्य है गोचर कुंडली में, वो आपका दो या दो से अधिक ग्रहों से प्रभावित तो नहीं, अशुभ ग्रहों से, या तो साथ बैठा हो या उनकी दृष्टि हो। तो अगर ऐसा है तो आपको फल गोचर अच्छा होते हुए भी अच्छे फल मिलने में कमी आ जाती है। इसी प्रकार से अगर सूर्य का गोचर चौथा है तो आप कहते हैं कि भाई तीसरे, छठे, दसवें, ग्यारहवें भाव में अच्छा होता है, चौथे भाव में अच्छा नहीं होता जन्मकालीन चंद्रमा से। लेकिन तो आपने कहा गोचर अच्छा नहीं है, बट सूर्य अगर आपका अच्छे ग्रहों से ग्रस्त है, गुरु से ग्रस्त है, बृहस्पति से ग्रस्त है, उनके साथ बैठा है, दो या दो से अधिक ग्रहों से, शुभ ग्रहों से ग्रस्त है, तो उसका गोचर भी कम बुरा रह जाता है, थोड़ा ठीक होने लगता है।
यहाँ पर वही बात हो गई दृष्टि वाली फिर।
हाँ, गोचर में आपको दृष्टि भी देखनी है, आपको गोचर में चेक करना है कि जो ग्रह है वो किस भाव, किस राशि में बैठा है और उस पर दृष्टि किस किस की है।
हम्म, जी सर।
तो हो सकता है कि जन्मकालीन चंद्रमा से आपका, एक मिनट प्लीज होल्ड कीजिएगा जरा। ये हम लोगों ने पढ़ लिया कि आपको ये तो देखना ही देखना है। तू देख रहा।
तो आपको ये तो देखना ही देखना है कि विभिन्न ग्रहों का गोचर में वो जन्मकालीन चंद्रमा से कहाँ चल रहे हैं, और फिर ये देखना है कि उन ग्रहों पे दृष्टि क्या है या उन ग्रहों के साथ कौन से ग्रह युत हैं, दो या दो से अधिक पाप ग्रहों से या दो या दो से अधिक शुभ ग्रहों से प्रभावित तो नहीं। चलिए आगे चलते हैं। यदि कोई ग्रह गोचर द्वारा अनिष्ट भाव में हो किंतु अपनी स्व राशि या उच्च राशि में हो तो दोष नहीं करता। अब देखो यहां पर देखो कि मान लिया सूर्य का गोचर चौथा चल रहा है आपके जन्मकालीन चंद्रमा से, तो गोचर तो अच्छा नहीं है, लेकिन वो आपकी अपनी राशि में चल रहा है, सूर्य अपनी राशि में चल रहा है यानी सिंह में चल रहा है, या सूर्य अपनी उच्च राशि में चल रहा है, मेष में चल रहा है, तो वो दोष नहीं करेगा। ये भी ध्यान रखना है कि जिस ग्रह का गोचर हम देख रहे हैं वो ग्रह स्व राशि में है या उच्च राशि में है। अगर स्व राशि में है और गोचर ठीक नहीं है तो वो बुरा नहीं करेगा, और उच्च राशि में है गोचर ठीक नहीं है तो वो बुरा नहीं करेगा। तो किसी को ऐसे ही बोल देना कि आपका जन्मकालीन चंद्रमा से गोचर ठीक नहीं है, आपके मन को अशांति रहेगी, ऐसा हमको नहीं कहना चाहिए। गोचर ठीक ना हो तो हमको ये जरूर देखना चाहिए कि जिस ग्रह के सापेक्ष हम गोचर देख रहे हैं उस ग्रह पे प्रभाव क्या है, किन अशुभ ग्रहों की दृष्टि है, किन के साथ वो युत है, वो अपनी राशि में है या अपनी उच्च राशि में है। यदि गोचर द्वारा शुभ भाव में हो और स्व राशि और उच्च राशि का हो तो पूर्ण शुभ फल करता है। अब यहां देखिए एक एक्सेप्शन और आ गया। एक्सेप्शन क्या आया?
सर आवाज नहीं आ रही है।
आवाज नहीं आ रही है मनोरमा जी?
तो आ रही है।
सर आ रही है, मुझे तो आ रही है।
अरुण जी चेक कीजिए, आपको शायद कुछ माइक में म्यूट हो नहीं कर लिया आपने कुछ?
आवाज नहीं आई सर।
हमें आ रही है सर।
आ रही है मेरी आवाज तो, आपकी आवाज तो मुझे आ रही है।
आ रही है।
इनके उसमें कहीं।
हाँ कहीं देख लो उसमें कुछ गड़बड़ है। तो आपको ये जरूर देखना है कि यदि गोचर में मान लिया सूर्य का गोचर देख रहे हो आप और वो जन्मकालीन चंद्रमा से चौथे भाव में है, चौथी राशि में है, मान लीजिए कि जिस राशि में जन्मकालीन चंद्रमा है उससे चौथी राशि में सूर्य है, तो वो गोचर अच्छा नहीं है। अब आपने ये चेक किया कि सूर्य पे कोई अच्छा प्रभाव भी नहीं है, ठीक है, तो गोचर अच्छा नहीं है। अब आप ये चेक करेंगे कि सूर्य स्व राशि में या उच्च राशि में है, तो फल थोड़े अच्छे हो जाएंगे। उसके साथ साथ अगर सूर्य शुभ भाव में हो, शुभ भाव कौन से, त्रिकोण में हो, पहले पांचवें या नवे भाव में हो, तो वो गोचर और भी शुभ फल करता है।
हम्म, अच्छा
गोचर का सूर्य जन्मकालीन चंद्रमा से अच्छा नहीं है, ये मान लिया, पांचवा है मान लो, सपोज करो पांचवा है, गोचर के सूर्य जन्मकालीन चंद्रमा से पांचवा है, तो पांचवा तो अच्छा नहीं है, लेकिन वो स्व राशि में है या उच्च राशि में है। नंबर दो, चूंकि वो पांचवा है तो पांचवा भाव त्रिकोण का भाव होता है, अब तो हमें पांचवा चंद्रकालीन चंद्र जहां चंद्रमा है वहां से गिनना पड़ेगा, तो वो त्रिकोण का भाव होता है, तो शुभ भाव में हो गया, तो शुभ भाव में हो गया और स्व राशि या उच्च राशि का हो गया, तो वो पूर्ण शुभ फल करेगा, उसकी अशुभता एकदम नष्ट हो जाएगी। तो गोचर में आपको यह भी चेक करना चाहिए कि गोचर में वो आपके जन्मकालीन चंद्रमा से शुभ भाव में है, जन्मकालीन चंद्रमा से त्रिकोण में है या नहीं, स्व राशि में या उच्च राशि में है या नहीं, उस पर क्या प्रभाव है, किनकी दृष्टि है, किनके साथ है, वो सब चेक करके आपको बताना है कि गोचर आपके लिए बुरा होगा या अच्छा होगा। क्लियर?
सर।
जी सर।
जी सर।
हम्म, अब देखिए ये और आया एक फार्मूला, जो ग्रह गोचर में शुभ हो, गोचर में तो मान लिया सूर्य शुभ आ गया आपका, तीसरा गोचर आ गया जन्मकालीन चंद्रमा से, किंतु नीच राशि में हो या शत्रु राशि में, अभी मैं ख्याल से किसी ने पॉइंट पूछा था ना,
हाँ।
मनोरमा ने या गुंजन ने किसी ने पॉइंट पूछा था ये बात, हाँ, किंतु नीच राशि में या शत्रु राशि में हो,
जी जी पूछा था मैंने। हम्म।
नीच राशि में हो तो फल बहुत कम हो जाएंगे, शत्रु राशि में हो तो फल में थोड़ी कमी आ जाएगी, गोचर अच्छा होते हुए भी। या सूर्य के साथ हो तो अस्त हो गया, अस्त सूर्य के 10 डिग्री 12 डिग्री के अंदर कोई भी ग्रह होता है तो वो अस्त हो जाता है। सूर्य अगर 5 डिग्री का है और कोई ग्रह 15 डिग्री का है तो वो ग्रह उससे अस्त हो गया। तो सूर्य की डिग्री के 10, 8 या 10 डिग्री के रेंज में जब भी कोई ग्रह आता है तो वो सूर्य से अस्त माना जाता है, यानी सूर्य से छिप गया।
हम्म।
भाई सूर्य की रोशनी सबसे ज्यादा है, सूर्य जब पूरी तरीके से निकलता है तो कौन से ग्रह हमें दिखाई पड़ते हैं? दिन में तो कुछ दिखाई नहीं पड़ता ग्रह। जब सूर्य की रोशनी खत्म होती है तो रात में वीनस जरूर दिखाई पड़ता है, अगर दूरबीन से आप देखो तो।
जी। हम्म।
तो सूर्य जो है वो छा जाता है अपनी रोशनी से, सब ग्रहों को अस्त कर देता है, उनकी रोशनी छुप जाती है। रोशनी छुपने का मतलब होता है अस्त हो जाना। तो ग्रह सूर्य का गोचर तो शुभ है मान लिया, या सपोज कीजिए कि सूर्य का गोचर नहीं, हम गुरु का गोचर देख रहे हैं, तो गुरु का गोचर जन्मकालीन चंद्रमा से दूसरे, पांचवें, सातवें, नवें और ग्यारहवें भाव में अच्छा होता है। अब आपने देखा गुरु का गोचर तो दूसरे भाव में है जन्मकालीन चंद्रमा से, जन्मकालीन चंद्रमा से दूसरे भाव में गोचर तो है, लेकिन वो सूर्य के साथ बैठा हुआ है, तो गोचर तो शुभ था, बट सूर्य के साथ बैठने से वो अस्त हो गया, तो उसका प्रभाव निष्फल हो जाएगा। और ऐसे में कि वो सूर्य के साथ बैठा हो और साथ में वो नीच राशि में भी हो, तो भैया वो तो अत्यंत अशुभ फल देगा, वो तो उल्टा फल देना चालू कर देगा। ये समझ आया?
जी सर।
जी सर।
हम्म। तो गोचर बहुत <clears throat> ज्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है। मैंने फिर भी कहा कि पंद्रह परसेंट आपको केवल वेटेज है इसकी, पंद्रह परसेंट की वेटेज है, ज्यादा इंपॉर्टेंट इतना नहीं है, लेकिन पंद्रह परसेंट वेटेज में भी आपको ध्यान देना जरूरी है। बड़ा सिंपल सा दो चार मिनट के अंदर ही आप देख सकते हैं इसको, ऐसा कुछ नहीं है कि भैया किस राशि में कर रहा है, मित्र राशि में है, शत्रु में है, उच्च में है, नीच में है, भा-, किस भाव में गोचर कर रहा है, शुभ भाव में कर रहा है, किसमें कर रहा है, तो उससे थोड़ा बहुत रिजल्ट में ऊपर नीचे आप कमी आती है और तारतम्य के अनुसार आप रिजल्ट बोल सकते हो।
सर ये ग्रहों की डिग्री वगैरह कैसे निकाल पाएंगे हम?
डिग्री दी होती है सॉफ्टवेयर के अंदर।
सर सर एक चीज पूछनी थी।
हम्म
सर ये जैसे गोचर में ये निष्फल हो जाएगा सूर्य, तो जो 85% हमने लगन में जो उसका सूर्य के अकॉर्डिंग रिजल्ट मिलने हैं, तो यानी वो वही रिजल्ट रहेंगे?
हम्म
आपने कहा ना सर गोचर में है गुरु, गुरु सॉरी गुरु जो है निष्फल हो जाएगा, सूर्य से अस्त हो गया, हाँ तो निष्फल हो देगा, वो निष्फल हो जाएगा सर।
नहीं, आप सब, हाँ, गुरु अगर अस्त हो गया गोचर में तो वो अपना फल जो है, गुरु का जो तुम्हें फल, शुभ फल मिलना चाहिए था, वो फल तुम्हें शुभ फल नहीं मिल पाएगा उस टाइम तक के लिए जिस टाइम तक वो अस्त है। सूर्य फिर वहां से राशि चेंज कर देगा एक महीने के अंदर।
हाँ तो एक महीने तक मतलब मेन लगन जो राशि है हमारी, वो जो कुंडली है 85% उतना तो देगा सर वो बृहस्पति फल।
तो हाँ हाँ हाँ, उतना देगा, उतना देगा वो। जो गोचर के फल आपको मिलने चाहिए थे वो फल आपके खत्म हो जाएंगे जब तक, जब तक कि गुरु सूर्य से बाहर ना निकल आए अस्त से, या तो क्योंकि सूर्य तो एक राशि में तीस दिन रहता है, तो वो तो तीस दिन के अंदर राशि अपना चलता रहेगा, टापता रहेगा।
हाँ हाँ बस वही।
गुरु एक राशि में रहता है डेढ़ साल, एक साल, तो गुरु तो वहीं बैठा रहेगा, ये सूर्य एक महीने बाद अगली राशि में निकल जाएगा, तो वो अस्त वाला सिस्टम जो है वो खत्म हो जाएगा। जैसे मैं आपको दिखाता हूं यहाँ पे, ये देखिए, ये डिग्री दी हुई है ग्रहों की। सूर्य तेईस डिग्री पचास मिनट का है, गुरु बारह डिग्री का है, बुध आपका आठ डिग्री का है, मंगल आपका छह डिग्री का है। तो अगर सूर्य से गुरु आठ या दस डिग्री की रेंज में आ जाता, यानी सूर्य से गुरु पंद्रह डिग्री का होता, सोलह डिग्री का होता, सत्रह का होता, अठारह का होता, तो हम कहते गुरु अस्त हो गया। लेकिन यहाँ पे गुरु अस्त नहीं है, सूर्य के साथ बैठा जरूर है, लेकिन डिग्री का डिफरेंस ज्यादा है। गुरु बारह डिग्री का है, सूर्य तेईस डिग्री का है, तो बारह डिग्री का डिफरेंस है। आठ डिग्री का आप डिफरेंस लेके चलिए अस्त में। अगर सूर्य में और किसी ग्रह में आठ डिग्री या उससे कम का फर्क है तो आप समझिए कि वो ग्रह सूर्य से अस्त हुआ। चलिए, तो डिग्री का भी आपको मालूम चल गया।
यहाँ पर अ, क्या हम बुध को अस्त कहेंगे?
अच्छा, अभी बताता हूं मैं आपको, बुध का भी बताता हूं। चलिए ये भी आपको मैं बताता हूं, आपने ये पूछ लिया।
मंगल और बुध अस्त, क्योंकि आठ डिग्री के करीब आ रहा है बुध और मंगल छह।
नहीं, मंगल देखिए छह डिग्री का है, सूर्य तेईस डिग्री का है, तो सत्रह डिग्री का डिफरेंस है,
हाँ। अच्छा, इसे माइनस कर, ओके।
तो मंगल अस्त नहीं है।
ठीक है।
बुध में और उसमें पंद्रह डिग्री का फर्क है, तो बुध भी अस्त नहीं है।
हम्म, ठीक है।
ठीक है, चलिए आगे चलते हैं। तो ये हम लोगों ने पढ़ लिया। अब देखिए, ये बड़ा इंपॉर्टेंट नियम कुछ आते हैं जो आपको थोड़ा सा याद रखने हैं कि महादशा स्वामी यदि जन्म कुंडली में बलवान हो तो उसकी दशा के समय गोचर में अपनी उच्च राशि, स्व राशि या मित्र राशि में रहता हुआ लगन से जिस भाव में भ्रमण करता है उस भाव का पुष्टि कारक होता है। मान लीजिए किसी ग्रह की अंतर्दशा है, सपोज कीजिए चंद्रमा की अंतर्दशा है या मंगल की अंतर्दशा है, किसी ग्रह की भी अंतर्दशा हो, और उस अंतर्दशा के समय वो ग्रह, आप जन्म कुंडली देखिए अपनी, जन्म कुंडली से देखिए कि अंतर्दशा के समय गोचर ग्रह जो है वो वाला जिस ग्रह की आप बात कर रहे हो, जिसकी दशा है, वो गोचर में क्या उच्च राशि में है, क्या स्व राशि में है या मित्र राशि में है। अगर ऐसा है तो लगन से जिस भाव में भ्रमण करता है उस भाव का पुष्टि कारक होता है। मैं आपको एग्जाम्पल दिखाता हूं।
गोचर बहुत मतलब फॉर्मूले इसके आठ दस हैं, लेकिन वो बस इंपॉर्टेंट है, वो आपको याद रह गए तो कोई दिक्कत नहीं है। देखिए जैसे इस कुंडली में दशा किसकी चल रही है? महादशा शनि की है, अंतरदशा गुरु की है, ये आपको दिखाई दे रहा है ठीक से?
हाँ जी सर।
जी, तो कोई भी ले लीजिए आप, चाहे महादशा ले लीजिए चाहे अंतरदशा ले लीजिए। अब मान लो अंतरदशा चूंकि फल देता है, मैंने आपको बताया था कि महादशा आपकी प्रकृति को चेंज करती है और फल देने वाला अंतरदशा होता है।
शुक्र
तो अंतरदशा को आप पकड़िए, गुरु आपकी अंतरदशा है, तो गुरु से आप ये देखिए कि गुरु आपका आज की डेट में किस राशि में गोचर कर रहा है?
शुक्र मा-
एक नंबर राशि में।
एक नंबर।
एक नंबर राशि उसकी मित्र की राशि है, क्योंकि मंगल की राशि है।
हम्म।
तो हमने कहा गुरु का गोचर अच्छा हो जाएगा किस भाव के लिए? उस भाव के लिए जहां वो लगन से गोचर कर रहा है। आप, आप मेरी बात सुनकर किसी को बता सकते हो तो बताओ मुझे,
नहीं सर, अभी क्लियर नहीं हुआ ये।
नहीं क्लियर हुआ। गुरु की अंतरदशा है, ये तो क्लियर है
शुक्र में गुरु की अंतर्दशा है।
बिल्कुल। गुरु जो है वो एक नंबर राशि में गोचर कर रहा है आज के डेट में,
जी।
ठीक है।
जी।
अच्छा, तो आज की डेट में गोचर कैसा है इसका? ये मित्र राशि में है।
मित्र राशि में जी।
चलिए, वो कहता है कि मित्र राशि में, स्व राशि में या उच्च राशि में गोचर हो, नंबर वन,
हम्म।
तो गुरु लगन से जिस भाव में होता है,
जैसे ये चौथे भाव में है।
चौथे भाव में, तो चौथे भाव के फल में वृद्धि करेगा।
ठीक।
गुरु लगन से चौथे भाव में है ना, एक दो तीन चार, गुरु एक नंबर राशि में है, चौथे भाव में है गुरु लगन से, तो चौथे भाव की वृद्धि करेगा।
हाँ जी।
अब जैसे ये देखिए, इसके बाद शनि, शुक्र में शनि की दशा है।
हम्म।
शनि देखिए, शनि कहाँ गोचर कर रहा है?
शुक्र में शनि की दशा, शनि अ, दूसरे भाव में।
नहीं नहीं, राशि कौन सी है?
अ, अ, वो ग्यारह नंबर।
स्व राशि है इसकी,
<laughs>
स्व राशि है। तो ये शनि ग्यारह नंबर राशि में है, स्व राशि में है, तो लगन से किस भाव में गोचर कर रहा है वो?
अ, दूसरे भाव में।
दूसरे भाव में। तो दूसरे भाव का गोचर, दूसरे भाव के रिजल्ट आपको अच्छे मिलेंगे। आपको इस शनि के गोचर में दूसरे भाव में जमा धन की वृद्धि होगी, परिवार से आपके संबंध अच्छे बनेंगे, कुटुंब कुटुंब से आपके संबंध अच्छे बनेंगे, आपकी वाणी अच्छी होगी, आपको खाने पीने में हाजमा आपका अच्छा होगा, डाइजेशन आपका अच्छा होगा।
हम्म,
जो भी दूसरे भाव से फल देखते हैं वो फल आपके अच्छे हो जाएंगे।
ठीक।
ये ये कहना चाहता है,
जी।
ठीक है। चलिए
जी सर।
दूसरे पॉइंट भी ये कहता है कि जिस ग्रह की महादशा नहीं अंतर्दशा जा रही है, आप अंतर्दशा को लीजिए यहाँ। यदि गोचर के समय वो अपनी नीच राशि में जा रहा है या शत्रु राशि में जा रहा है और सूर्य के पास होने से वो अस्त हो गया या सूर्य के पास होने से अस्त हो जाए, उस समय वो गोचर में लगन से जिस भाव में होता है उस भाव के अशुभ फल करता है। मान लीजिए
सर ये जो महादशा लिखी है ये अंतर्दशा मानेंगे दोनों पॉइंट्स में, ऊपर वाले में भी?
अंतर्दशा, अंतर्दशा लीजिए, इसमें भी नीचे में भी अंतर्दशा लीजिए आप।
ठीक है।
फल दीपिका में नीचे नोट में लिख दिया गया है कि महादशा जहां लिखा गया है वहां उसको अंतर्दशा कंसिडर कीजिए, क्योंकि अंतर्दशा ही फल देती है। अब जैसे मान लीजिए ये कुंडली है, नीचे कुंडली दे रखी है आपको मैंने, मान लो शनि की अंतर्दशा है, अगर शनि की अंतर्दशा है और शनि गोचर में सिंह राशि में हो, सपोज करो
हम्म,
आज के दिन गोचर में सिंह राशि में हो, तो शत्रु राशि में हुआ,
जी।
तो वो कहता है कि लगन से जिस भाव में होता है, तो लगन से कौन से भाव में हुआ, बारहवें भाव में,
जी।
तो उस भाव की हानि करेगा, यानी आपके व्यय करवाएगा, एक्सपेंडिचर कराएगा, आपके हॉस्पिटल एक्सपेंडिचर कराएगा, आपको मानसिक अशांति देगा, ये सब चीजें देगा। दोनों फार्मूले इसमें दिए हुए हैं कि गोचर के समय अपनी स्वयं राशि, उच्च राशि या मित्र राशि में हो तो लगन से जिस भाव में भ्रमण करता है उस भाव के फल में वृद्धि करता है, और गोचर के समय अपनी नीच राशि में हो, शत्रु राशि में हो या सूर्य से अस्त हो जाए तो लगन से जिस भाव में भ्रमण करता है उस भाव को अशुभ फल करता है। क्लियर हुआ?
जी सर।
हम्म। अगली बार आप ये सब चीज पढ़ के आइएगा और कोई पॉइंट आपका रह जाए तो मुझसे पूछ लीजिएगा, ये बड़ा इंपॉर्टेंट है। आठ दस फार्मूले हैं, ज्यादा नहीं है।
जी सर।
सर एक उसके नीचे लिखा था वो ब्रैकेट में एमडीएन, ये एमडीएन क्या है? लगन से गोचर एमडीएन का?
एमडीएन नहीं, एडीएन, महादशानाथ अंतर्दशानाथ बोल देते हैं ना उसको।
अच्छा।
हम्म, तो अंतर्दशा का समझिए आप, लगन से गोचर अंतर्दशानाथ का।
अंतर्दशा, ठीक है।
हम्म, अब <clears throat> कई बार क्या होता है कि आपके पास कोई बंदा आता है और आके पूछता है कि साहब मेरा आज ये सवाल उसके लिए है, ये फॉर्मूला, जब कोई आपसे एक दो दिन में काम बनेगा या नहीं बनेगा वो पूछने वाला है, क्योंकि चंद्रमा एक राशि में सवा दो दिन रहता है। आपके पास कोई आया, वो आपसे कहता है यार कल मेरी पेमेंट मिल रही है, मुझे कल अपनी पेमेंट मिल जाएगी नहीं मिल जाएगी गवर्नमेंट से, सरकार से, अपनी पेमेंट लेने जा रहा हूं मैं, मुझे बुलाया उन्होंने, मेरी पेमेंट मिल जाएगी या नहीं मिल जाएगी? तो आपको क्या देखना है, क्योंकि चंद्रमा सवा दो दिन रहता है एक राशि में, तो आपको क्या देखना है दशा में आपको मैं बताता हूं। देखिए यहां पर नोट कर लीजिए, दशानाथ जो दशा हम लेंगे उसके बारे में बात कर रहा हूं, अंतरदशा लें, प्रत्यंतर लें या कौन सी लेते हैं मैं आपको बताता हूं अभी। दशा का मतलब वो समझिए, दशा के मित्रों की राशि में, स्वयं राशि में, तीसरे, पांचवें, छठे, सातवें, नौवें, दसवें और ग्यारहवें भाव, तीन, पांच, छह, सात, नौ, दस और ग्यारह भाव। अब देखिए एग्जाम्पल इसका। अब ये आपके पास आती हैं और कहती हैं कि भाई मेरा कल गवर्नमेंट से पेमेंट लेनी है, मेरा काम हो जाएगा नहीं हो जाएगा। तो आज का गोचर तो ये बना हुआ है और आप देख रहे हैं कि चंद्रमा इसमें एक नंबर राशि में है, तो चंद्रमा एक नंबर राशि में सवा दो दिन रहता है। हो सकता है चंद्रमा कल आ गया हो या आज हो, चंद्रमा अभी एक नंबर राशि में है। तो आपको क्या बोलना है, आपको ये देखना है कि दशा किस चीज की है। दशा छोटी कर लो। देखिए शनि में गुरु की दशा तो चार दस से लेके चार छह छब्बीस तक चलेगी, ये तो बहुत बड़ी दशा हो गई, तीन साल की हो गई। और छोटी करो, और छोटी करो। शनि में गुरु में शनि में शनि की दशा ग्यारह फरवरी चौबीस से लेके छह मार्च तक चलेगी, और छोटी कर लो। अब देखो, अब तीन चार दिन की दशा आ गई ना खाली। शनि में गुरु में शनि में शनि में शनि, ग्यारह से लेके पंद्रह तक, चार दिन की। तो ये जो दशा है, ये वाली लास्ट वाली, इसको बोलते हैं प्राण दशा, महादशा, अंतरदशा, प्रत्यंतर दशा, सूक्ष्म दशा और प्राण दशा।
हाँ,
मैंने आपको बताई थी पांच दशाएं होती हैं, ये पांचवी दशा कहलाती है प्राण दशा। तो प्राण दशा को आप लगन बना लीजिए, <clears throat> लगन मान लीजिए। प्राण दशा किसकी है? शनि की है। तो शनि को आप लगन मान लीजिए, ये मान लीजिए कि ये आपका लगन है, पहला भाव। अब देखिए गोचर का चंद्रमा अगर गोचर चंद्र शनि से तीसरे, पांचवें, सातवें, नवे, दसवें और ग्यारहवें भाव में चल रहा है और अपनी राशि में है, उच्च राशि में है या मित्र राशि में है, तो आपको फल हंड्रेड परसेंट मिलेगा। आप कह सकते हो भाई जाओ तुम्हारा काम हो जाएगा।
मगर ये चौथा पड़ेगा।
शनि जो है, अभी ये देखिए ना आपका, अगर आप इस वाली कुंडली में देखें तो शनि को हमने लगन बना लिया, यानी ग्यारह नंबर को लगन बना लिया, प्रत्यंतर जो भी हमारी सूक्ष्म दशा है उसको प्राण दशा को हमने लगन बना लिया।
हम्म।
अब हम देखते हैं कि जनकालीन, ओ सॉरी, चंद्रमा गोचर में कहाँ है। तो चंद्रमा गोचर में आज कहाँ है? एक नंबर राशि में, ठीक है, यानी यहाँ पे है चंद्रमा।
एक नंबर। हम्म,
तो इससे कितनी दूर हुआ? पहले, दूसरे, तीसरे भाव में हुआ।
तीसरे, तीसरे भाव में, तो यानी काम है।
तीसरा भाव अच्छा है, लेकिन मित्र राशि में भी है, मंगल की राशि में है।
हम्म।
तो यही मैंने बोला कि तीसरे, पांचवें, सातवें, नवे, दसवें, ग्यारहवें भाव में हो, मित्र राशि में हो, स्व राशि में हो या उच्च राशि में हो, तो उस वक्त काम आपका बनेगा। आप और आंख नीचे बोल दीजिए जा भैया तेरा काम बन जाए एक दो दिन के अंदर। ये आपको दो दिन के लिए देखना है, दो या तीन दिन के लिए बस, प्राण दशा से। ये फॉर्मूला चंद्रमा का गोचर कि प्राण दशा से कहां कहां चल रहा है। कई बार होता है ना ऐसी, किसी के घर में तबीयत खराब है, वो बोल देते हैं यार जरा देख के बताओ तबीयत ठीक हो जाएगी नहीं हो जाएगी, वेंटिलेटर पे हैं जरा बताइए। तो आप थोड़ा दो तीन दिन चार दिन वाली महादशा वो प्राण दशा लगा के देख लो कि चंद्रमा का गोचर कहाँ चल रहा है। जब चंद्रमा का गोचर ठीक हो जाए तो उससे बोलो कि भाई हाँ यहाँ तक आते आते ठीक हो जाएगा। जब हो सकता है कि जिस समय वो उसने बताया पूछा हो उसमें चंद्रमा का गोचर दूसरा चल रहा हो, तो वो तो अच्छा नहीं है। तो दो दिन तो दूसरा रहा, लेकिन दो दिन बाद तो राशि चेंज करेगा ही चंद्रमा, वो तीन नंबर राशि में आएगा। अब तीन नंबर राशि में आया तो आप कहेंगे भाई हाँ तीन नंबर राशि में आ गया है, मित्र राशि में आ गया है, तो अब गोचर अच्छा है, तो अब पिता की पिता जो है या तुम्हारे घर में जो भी रिलेटिव है वो वेंटिलेटर से बाहर आ जाएंगे, ठीक हो जाएंगे। समझ आया?
जी सर।
जी सर।
आवाज में वो मिगल जान नहीं है आप लोगों के?
नहीं सर, मेरा तो गला ही बैठा हुआ है ना, तबीयत खराब चल रही थी।
अच्छा अच्छा अच्छा, गुंजन बोल रही हैं?
मैं नॉर्मल बोल रही हूँ सर।
हाँ जी सर।
अच्छा मनोरमा जी, चलिए समझ आना चाहिए, एक बार पढ़िएगा, रिकॉर्डिंग सुनिएगा, समझ आएगा, नहीं समझ में आएगा तो नेक्स्ट क्लास में हम डिस्कस कर लेंगे, क्योंकि अब हमारी प्रैक्टिस स्टार्ट होने वाली है। गोचर मेन था हमारा, इसके बाद हमारी प्रैक्टिस ही स्टार्ट होगी।
जी सर।
एक दो क्लासेस हमारी होंगी, वो प्रैक्टिस क्लास होंगी। आप कुंडली जितनी इकट्ठी कर सकते हैं करिए, नहीं तो मैं कुंडली आपको दूंगा। उस कुंडली को लगा लगा के हम लोग सिर्फ एक दो क्लास में, एक या अगली क्लास में तो उससे अगली क्लास में प्रैक्टिस ही करेंगे और कुछ नहीं करेंगे। चलिए आगे चलते हैं।
ये पॉइंट तो मैंने पढ़ा दिया कि जिस ग्रह की अंतर्दशा जा रही हो, यदि गोचर में वह अपनी नीच राशि में या शत्रु राशि में जा रहा हो या सूर्य के समीप होने से अस्त हो जाए तो इस दिशा में ग्रह कष्ट देगा। ये तो हम पढ़ चुके हैं, दोबारा रिपीट हो गया है यहाँ पे। ये भी हम पढ़ चुके कि जिस ग्रह की अंतर्दशा हो वह गोचर में अपनी स्व राशि या अपनी उच्च राशि को प्राप्त होता है तो अच्छा फल देता है। अब इसमें एक चीज और जोड़ दी है, या वक्र हो जाता है। वक्र का मैं वक्री ग्रह मैंने आपको नहीं बताया है, ये मैं आपको नेक्स्ट क्लास में बताऊंगा कि वक्र होने का मतलब क्या होता है। ग्रह वक्र मतलब होता है उल्टा चलना। अगर घड़ी को आप उल्टा चलना चालू कर दो तो कहेंगे घड़ी वक्र हो गई है। राहु केतु हमेशा उल्टे चलते हैं और वो आगे चलते हैं। जैसे इस कुंडली में बुध जो है वक्री है, बुध के आगे वह लिखा हुआ है, ये वक्र है। इसका मतलब है ये बुध जो है उल्टा चल रहा है। चलना इसको यहां से यहां चाहिए, लेकिन अब ये कम होता जा रहा है। बुध यहां से यहां जाएगा, वापस चलेगा।
वक्री वक्री होने पर पिछले भाव का फल देते हैं।
पिछले भाव का फल नहीं देते, फल तो उसी भाव का देंगे, लेकिन वो मतलब उनका मूवमेंट पिछली साइड में हो रहा होता है।
अच्छा। ओके।
फल को तो वहीं रखना है जहां आपका है वो, जब तक कि वो ग्रह जीरो डिग्री या एक डिग्री उनतीस डिग्री पर ना हो। अगर कोई ग्रह एक डिग्री पे है तो आप कह सकते हो कि वो पिछले भाव का फल देगा। कोई ग्रह उनतीस डिग्री पे है तो आप कह सकते हो कि वो अगले फल का भाव देगा। लेकिन उसके अलावा ग्रह अगर सिंपल उनतीस से या एक से ज्यादा है तो आप कहोगे वो कम होता जा रहा है। जैसे अब बुध अभी आठ डिग्री का है, दस दिन बाद देखोगे तो ये छह डिग्री का रह जाएगा, क्योंकि उल्टा चल रहा है।
अच्छा।
तो ये वक्री का मैं आपको नेक्स्ट क्लास में पढ़ा दूंगा आपको कि वक्र ग्रह कब होता है और वक्री ग्रह के रिजल्ट कैसे होते हैं वो, और प्रैक्टिस कुछ ले लेंगे आपके लिए। चलिए, ये तो वही पॉइंट हो गया। इसके बाद क्या है, गोचर में क्या देखें। गोचर में आपको हमेशा एक चीज जरूर देखनी चाहिए कि आपका लगन का स्वामी जो है कुंडली का, क्योंकि कुंडली का जो लगन का स्वामी होता है वो आप स्वयं होते हैं, वो जातक स्वयं होता है। वो गोचर में पीड़ित तो नहीं है। पीड़ित कैसे नहीं है? गोचर में देखो वो कहाँ बैठा है, किस किस ग्रहों की दृष्टि है, किन ग्रहों के साथ बैठा है। सूर्य से अस्त तो नहीं है, तो जब तक गोचर में वो ग्रह पीड़ित रहेगा आपका लग्नेश, तब तक आपकी तबीयत में उछाल हो सकता है, ऊपर नीचे हो सकती है। आप कहेंगे कि भाई अपना केयर कीजिए, थोड़ा तबीयत में नासाज आपकी हो सकती है, क्योंकि गोचर में आपका लगन जो है वो पीड़ित है। ये सप्तमेश को नहीं लेना है, ये गलत है। यहाँ पर सप्तमेश का मतलब यहाँ पर ये हो गया था कि जिस भी भाव के रिजल्ट को आप देख रहे हैं, सपोज कि ये सातवें भाव के रिजल्ट को आप देख रहे हैं, तो आपने भाव, भावेश और कारक को चेक कर लिया, साथ में ये भी देख लीजिए कि जो सप्तमेश है आपका, उस भाव का स्वामी, वो गोचर में पीड़ित तो नहीं। अगर सब कुछ अच्छा है और गोचर में भी अच्छा है तो बहुत बढ़िया। तो आपको भावेश की स्थिति भी देख लेनी चाहिए, अंतर्दशानाथ की स्थिति, जो अंतर्दशा आपका हो जिसकी चल रही हो, उसको देख लो कि जिस भाव, जिस ग्रह की आपकी अंतर्दशा चल रही है या प्रत्यंतर दशा चल रही है, महादशा छोड़ दीजिए, अंतर हो प्रत्यंतर हो, कि वो ग्रह गोचर में पीड़ित तो नहीं। ग्रह की अंतर्दशा चल रही है मान लिया बुध की, और बुध आपके अच्छा फल देने वाला है, लेकिन गोचर में पीड़ित हो गया या सूर्य के साथ आके अस्त हो गया, तो उसके अच्छे फलों में कमी आ जाएगी। इसी प्रकार से गुरु व शनि का गोचर भी आपको देखना होता है, क्योंकि शनि काल का स्वामी है, गुरु आशीर्वाद है। तो शनि और गुरु को भी अपने जो है आप गोचर में चेक कर लीजिए कि गोचर के समय शनि और गुरु कहीं पीड़ित तो नहीं है। तो आपकी शनि की दशा ही चल रही है मान लिया, और शनि गोचर में पीड़ित है, गुरु की दशा चल रही है, गुरु गोचर में पीड़ित है, तो ये आप एक बार चेक कर लीजिए। जैसे मैं आपको एक स्क्रीन दिखाता हूं कुंडली वाली, जैसे इस कुंडली में लग्नेश कौन है? शनि।
शनि है।
तो हम ये चेक करेंगे कि शनि गोचर में पीड़ित तो नहीं है। ये देखिए, गोचर में शनि सूर्य के साथ है, ठीक है,
जी।
और कुछ?
शनि और सूर्य तो फिर वो शत्रु राशि।
तो शनि अस्त हो गया,
हम्म।
शनि अस्त हो गया, इसका मतलब यहां पे फल अच्छे नहीं मिल पाएंगे, कम फल मिल पाए, निष्फल हो जाएंगे
जी। गोचर के।
गोचर के।
ठीक है।
तो हम कहेंगे कि आपकी तबीयत में उतार चढ़ाव हो सकता है, क्योंकि आपका जो लग्नेश है वो सूर्य के साथ होने के कारण अस्त हो गया है, तो आपकी जो तबीयत है वो थोड़ी ऊपर नीचे हो सकती है। तो अपनी तबीयत का ध्यान रखिए। इस बालक को हम ये कहेंगे। अब कब तक ध्यान रखिए? जब तक कि ये सूर्य यहां से हट ना जाए। सूर्य तो एक महीने में हट जाएगा, नेक्स्ट महीने ठीक हो जाएगा, तो नेक्स्ट महीने तबीयत आपकी ठीक हो जाएगी।
तो आपको हमेशा लग्नेश की स्थिति जरूर देख लेनी चाहिए गोचर में कि जो आपका लगन का स्वामी है वो गोचर में पीड़ित तो नहीं। अगर लगन का स्वामी गोचर में पीड़ित है तो आपको स्वास्थ्य में उतार चढ़ाव होगा, आपके नाम का जो यश है या यश जो आपको मिलना होगा वो यश उतना नहीं मिल पाएगा। ठीक है
जी सर।
अरुण जी, समझ में आ रहा है?
सर एक कंफ्यूजन है हल्का सा।
हाँ।
जैसे आपने गोचर में चेक कराया है और हम जो लगन से आपने जो अभी रूल बताए कि उसको वहां प्लेस करें और इसके अकॉर्डिंग वो फल देगा गोचर में, तो ये ओवरऑल रिजल्ट उस पर ही देगा ना अल्टीमेटली, जो आपने लगन दी है कुंडली उससे उसके अकॉर्डिंग।
हम्म। हम्म हम्म हम्म। हाँ, वो तो उस उस पे उस पे उसी के अकॉर्डिंग देगा सारा।
हाँ, अगर उसमें अच्छा दे रहा है तो उससे कम देगा फिर, तबीयत खराब है तो।
हाँ, उससे कम देगा। हाँ।
हाँ, ये ये है बस, ठीक है सर।
अच्छा चलिए, अब मैंने कहा कि लग्नेश की स्थिति देखिए। अब मान लिया देखिए, जैसे इसी आदमी की चार दिन के बारे में देखना है, ग्यारह दो चौबीस से पंद्रह दो चौबीस तक, यानी चार दिन के लिए शनि की प्राण दशा है इस व्यक्ति की, और शनि जो है वो सूर्य से अस्त है अभी, तो हम कहेंगे भाई इनकी जो प्राण दशा जिस ग्रह की है वो भी सूर्य से अस्त है, तो ये दशा का समय इनके लिए भले ही अच्छा होता, क्योंकि दशा तो लगन की थी, इनकी लग्नेश की दशा थी, लगन की दशा तो अच्छी होती है, भाव में भी दूसरे बैठा है वो, तो अनुकूल दशा थी, अनुकूल स्थिति है, तो दशा तो अच्छी होती, लेकिन ये दो चार दिन अभी दशा में अच्छे नहीं जाएंगे, क्योंकि शनि जो है वो अंतर अंतर जो जिसकी प्राण दशा है वो गोचर में आपका सूर्य से अस्त हो गया है, तो जो अच्छे फल हैं वो आपको नहीं मिल पाएंगे, कम हो जाएंगे। समझ में आया?
जी सर।
हाँ जी सर।
चलिए गुड। तो ये हम लोगों को ध्यान रखना है कि कैसे हम लोग, अच्छा गुरु का गोचर भी देख लेते हैं, गुरु का गोचर वो भी देखना जरूरी है। मैंने बताया था ना कि लग्नेश का देखो, भावेश का देखो, सब शनि का देखो और गुरु का देखो। गुरु का गोचर क्यों देखते हैं कि भाई आज के समय में जो टाइम चल रहा है उसके ऊपर आपका आशीर्वाद है या नहीं है, मतलब गुरु का आशीर्वाद आपके ऊपर है या नहीं है। अब गुरु देखिए, गुरु आज की डेट में कहाँ है? इधर बैठा हुआ है। किसकी दृष्टि है? शनि की। एक दो तीन, बस एक ही ग्रह की दृष्टि खराब है, नहीं मंगल की भी है। एक दो तीन चार, दो ग्रहों की दृष्टि है, यानी शनि चंद्र, ये जो आपका गुरु है वो थोड़ा पीड़ित है अभी आपका गुरु गोचर में।
तो जो गुरु से संबंधित चीजें हैं, आप मान लिया पैसा इन्वेस्ट करना चाहते हैं अभी, तो आप ये चेक कर लीजिए कि भाई गुरु आपका, क्योंकि गुरु धन का कारक भी होता है, गुरु ज्ञान का कारक भी होता है, गुरु संतान का कारक भी होता है, कि पैसा इन्वेस्ट करना ठीक है क्या? तो पहले तो ये देखिए कि पैसे का भाव कौन सा है। दूसरा, दूसरे भाव का स्वामी शनि है, और शनि गोचर में आपका कैसा है? गोचर में पीड़ित है शनि, सूर्य से अस्त हो गया है।
गुड। हम्म,
तो उसको बोलो भैया अभी थोड़े दिन रुक जा, ये पैसा जमा मत कर। कोई कहता है मैं मकान खरीदना चाहता हूं, मकान का स्वामी कौन है? मंगल। मंगल गोचर में चेक कर लो, मंगल को चेक करते हो तो मंगल गोचर में शुक्र के साथ बैठा है, द्रस्त है किसी के साथ?
हम्म,
केतु से द्रस्त है,
पांचवी दृष्टि।
और कोई नहीं है।
हम्म,
तो कि एक ग्रह का तो लेते नहीं है कुछ भी, और एक शुभ ग्रह के साथ बैठा हुआ है, तो मंगल बढ़िया है तुम्हारा,
हम्म।
ठीक है। तो आप उसे कह सकते हो ठीक है भैया घर ले ले, कोई दिक्कत नहीं है, क्योंकि तेरा जो घर का मालिक है वो तेरा अच्छे गोचर उसमें है, मंगल गोचर में पीड़ित नहीं है। अब आपको चेक चीजें बहुत सारी चेक करनी है। देखिए नंबर एक तो चेक ये करना है कि क्या चंद्रमा से गोचर अच्छा है या नहीं है, क्या गोचर स्वराशि का है या नहीं है, उच्च राशि का या मित्र राशि का है क्या, क्या गोचर में ग्रह पीड़ित तो नहीं। ये तीन चीज चेक करके फिर आप कहेंगे कि आपको फल ऐसा मिलेगा।
जी सर।
अगर कोई हमसे कहता है कि मुझको मकान खरीदना है, तो पहले तो मैं ये देखूंगा कि मकान का स्वामी मंगल है, तो मैं मंगल का देखूंगा कि गोचर मेरा कैसा है। मंगल हमारा यहां पर है दस नंबर राशि में, शनि इसकी शत्रु होता है, सम सम होता है बेसिकली मंगल का, तो सम राशि में है, चलिए ठीक है कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन मंगल पीड़ित भी नहीं है, केतु से ग्रस्त है केवल, और कोई पीड़ित नहीं है, तो हम कहेंगे भाई आप मकान खरीद सकते हैं। कोई आदमी कहता है कि मैं कंपटीशन देना चाहता हूं यूपीएससी का, मैं दे सकता हूं क्या? तो आप देखो इसका भाव का स्वामी कौन है, बुध। बुध गोचर में कहाँ है? पहले भाव में, दस नंबर राशि में, तो बुध मित्र राशि में है, नंबर वन, अच्छा हो गया गोचर। दूसरा शुक्र ग्रह के साथ हो गया, शुक्र ग्रह शुभ ग्रह है तो भी और अच्छा हो गया। एक मंगल के साथ है, तो अगर एक ग्रह वैसा है तो एक शुभ ग्रह भी है, तो बुध गोचर मतलब ओवरऑल ठीक है, तो हम कहेंगे हाँ भैया आप कंपटीशन दो, आपको सक्सेस मिल सकती है।
तो ये गोचर आपको लगन है।
सर तो ये
हम्म,
तो सर सारे रिजल्ट ये खाली गोचर की कुंडली को देख के ही बोल दे सक बोल सकते हैं हम खाली गोचर को देखकर।
गोचर से एक बार आप जरूर चेक कर लीजिए कि जिस भाव की आप बात कर रहे हो उस भाव का स्वामी गोचर में पीड़ित तो नहीं,
बस ठीक है सर।
वो एक बार चेक कर लीजिए। तो उससे कहिए भाई थोड़े दिन रुक जा, क्योंकि ग्रह जो है राशि चेंज करते हैं बहुत जल्दी। मंगल पैंतालीस दिन में राशि चेंज कर देता है, सूर्य तीस दिन में राशि चेंज करता है, चंद्रमा सवा दो दिन में कर देता है, शुक्र तीस दिन में कर देता है। कम से कम, कम से कम आपका लग्नेश, बाकी चीज छोड़ दो आप, आपके लगन का स्वामी गोचर में पीड़ित नहीं होना चाहिए, और आपका जो अंतर्दशानाथ है या प्रत्यंतर दशानाथ है या सूक्ष्म दशानाथ है या प्रत्यंतर दशानाथ है, वो गोचर में पीड़ित नहीं होना चाहिए। क्योंकि अगर आपकी अंतर्दशा शनि की चल रही है और शनि गोचर में आपका पीड़ित है तो आपको कष्ट अवश्य होगा, चाहे वो दशा आपके लिए अच्छी हो तो वो कष्ट भी देगा, क्योंकि शनि गोचर में पीड़ित हो गया तो उसके रिजल्ट्स कम हो जाएंगे। गोचर क्या है कि वो रिजल्ट पहुंचाता है। शनि की दशा थी, शनि आपके लिए अच्छा है, आपके लगन की दशा थी, शनि आपको अच्छे रिजल्ट देना चाहता है, बट गोचर अच्छा नहीं है उसका, शनि पीड़ित है गोचर में, तो वो अच्छे रिजल्ट आपको ढंग से नहीं दे पाएगा। आपको रिजल्ट तो देगा अच्छे, लेकिन आपको फिर वो आनंद नहीं आएगा, आप कहोगे यार कुछ कमी रह गई। समझ गए? तो एटलीस्ट लग्नेश का और अंतर्दशा या प्रत्यंतर दशा या प्राण दशा या सूक्ष्म दशा का गोचर में जरूर चेक कर लेना चाहिए। लग्नेश से आप कह सकते हो कि भाई लग्नेश आपका पीड़ित है तो थोड़ा स्वास्थ्य का ध्यान रखें, और अंतर्दशानाथ या प्रत्यंतर दशानाथ या प्राण दशानाथ या सूक्ष्म दशानाथ अगर गोचर में पीड़ित है तो आप कहोगे भाई दशा आपकी ये चल रही है और आपका ये वाला जो है पीड़ित है, तो ये चार दिन पांच दिन आपके लिए ठीक नहीं रहेंगे। आप क्लियर हो गया अरुण जी, मनोरमा?
हो गया सर, हो गया सर।
हम्म,
जी सर, हो गया।
चलिए, सो नाइस। तो हम लोग यहां तक रखते हैं, ये हमारा गोचर है, इतना ज्यादा हमें गोचर में कोई और चीज देखनी नहीं है, यही चीज हमें दो चार चीज देखनी है कि गोचर में ग्रह स्वराशि में है, उच्च राशि में है, मित्र राशि में है, कहाँ है, किन ग्रहों से ग्रस्त है, किन ग्रहों के साथ है, सूर्य से अस्त तो नहीं, बस इतना ही काम हमें देखना है खाली। तो वो आपको कुंडली देखकर एक बार नजर डाल लेनी है और कुछ नहीं करना। जिस भाव से संबंधित आपका काम है उस भाव से संबंधित आपका जो स्वामी है वो गोचर में पीड़ित तो नहीं है, और दशा भी उसी की चल रही हो मान लिया, तो गोचर में अगर पीड़ित है तो उस भाव से संबंधित काम में परेशानी होती है। मान लो कोई कोई कहता है मैं प्रोफेशन के बारे में मेरा बताइए कुछ, प्रोफेशन भाव का स्वामी शुक्र है और शुक्र की ही अंतर्दशा चल रही है या प्रत्यंतरदशा चल रही है और शुक्र गोचर में पीड़ित है, तो आप कहोगे तेरे प्रोफेशन में उतार चढ़ाव आएगा, तुझे प्रॉब्लम हो सकती है प्रोफेशन के अंदर, तेरा झगड़ा हो सकता है प्रोफेशन के अंदर, या तू जॉब छोड़ सकता है अपना, या जॉब छोड़कर तू कम सैलरी पे जा सकता है।
ये आपको ध्यान रखना है। तो ये था हमारा गोचर का। अगली बार हम वक्री ग्रह और प्रैक्टिस चार्ट्स कुछ लेंगे। आप लोगों पे प्रैक्टिस चार्ट हो तो आप लाइए, नहीं तो मैं आपके पास प्रैक्टिस चार्ट लेकर आऊंगा। और चार पांच चार्ट हम लोग जरूर स्टडी करेंगे, सब लोगों से बात करेंगे कैसे हम लोग प्रेडिक्शन करें गोचर को देखते हुए और सब चीजों को देखते हुए, तो आपको क्लियर हो जाएगा, कोई भी चीज आपको ऐसी नहीं रहेगी। फिर धीरे धीरे आपकी प्रैक्टिस है, आप प्रैक्टिस करते रहिएगा, आपका वो चलता रहेगा, सारा प्रैक्टिस चलती रहेगी। बीच बीच में महीने में या डेढ़ महीने में एक क्लास में और ले लिया करूंगा स्पेशल क्लास, जो प्रैक्टिस में आपके डाउट्स होते हैं, आप जो घर में प्रैक्टिस करेंगे वो क्लास भी हम ले लेंगे, तो आपके डाउट्स भी दूर कर देंगे। चलो खैर अभी तो दो क्लास हमारी हैं तो हम बात कर लेते हैं। तब तक के लिए नमस्कार, जय श्री कृष्ण।